जय हिंद साथियों, कैसे हैं मेरे सभी साथी? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपनी वर्दी की तैयारी में व्यस्त होंगे। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bsf tradesman 2024 की जो न्यू vacancy है उसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों आपके जो न्यू vacancy है वो कब तक आने की संभावना है और आपका जो एज है, क्राइटेरिया है वो क्या रहने वाला है, कुल कितने पोस्टों पर ये vacancy होने वाली है और जो फॉर्म आपके अप्लाई है करने वाले हैं वो कब से आपके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो पर अगर आप नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और इस चैनल पर आपको सबसे सटीक और सबसे जल्दी आपको जानकारी मिलती है मेरे दोस्तों। और साथ साथ आपको इस चैनल पर मेडिकल से संबंधित कुछ भी डाउट है वो भी क्लियर होता है आपके। तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा दोस्तों, ताकि न्यू नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। काफ़ी कैंडिडेट का मेरे पास मैसेज आ रहा था कि सर हमारे जो न्यू vacancy है वो कब तक आएगा, इसका क्या अपडेट है, कुछ तो हमें बताइए। तो वो इसके बारे में हम इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल से देखने वाले हैं। एज क्राइटेरिया है उसके बारे में बात करेंगे, उसके बाद में हम चर्चा करेंगे आपका जो कितनी vacancy vacancy होने वाली है और आपका जो फॉर्म है वो कब से अप्लाई होने वाला है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि जो एज क्राइटेरिया है वो आपका है वो 18 से 25 ही रहने वाला है। जो ओबीसी कैंडिडेट है उनको 3 साल का छूट मिलेगा और जो एससी एसटी कैंडिडेट है उनका 5 साल का छूट मिलने वाला है। और जो हाइट की बात करें तो यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट है bsf की है कि एक सौ पैंसठ हाइट चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए। और अगर जीडी की बात करें तो 170 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। ssc gd की बात करें तो हम यहाँ से की इसकी तुलना में अगर हम देखा जाए तो 5 सेंटीमीटर कम यहाँ पर देखने को मिलता है हाइट को। तो जिन कैंडिडेट का ssc gd में 170 सेंटीमीटर हाइट नहीं होता उनके लिए बहुत ही बम्पर ये भर्ती होने वाली है। जो bsf में 5 सेंटीमीटर तक की छूट मिलने वाली है कैंडिडेट को कि जिनका हाइट की वजह से उनका वर्दी का सपना टूट जाता है वो यहाँ पर अपना वर्दी का सपना पूरा कर सकता है। और फीमेल कैंडिडेट की हाइट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट की होती है 155 सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट की हाइट होती है। ये था आपका जो हाइट का क्राइटेरिया है वो था। अब बात करते हैं कि हम आपका जो चेस्ट का क्या रहने वाला है। यहाँ पर चेस्ट में भी आपको यहाँ पर छूट मिलने मिलता है मेरे दोस्तों। ssc gd में आपका 80 टू पिचासी होता है, यानी कि आपका जो नॉर्मल है वो 80 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए और आपका फुल आउट के साथ पाँच पिचासी सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी कि 5 सेंटीमीटर का आपका चेस्ट का फुल आउट होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों देखा जाता है कि आपका जो चेस्ट है वो 75 सेंटीमीटर होना चाहिए और आपका फुलाने के बाद में 80 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए, यानी कि आपका 75 टू 80 चेस्ट होना चाहिए मेल कैंडिडेट का। फीमेल कैंडिडेट का चेस्ट मेजरमेंट नहीं होता है मेरे दोस्तों। अब बात करते हैं कि आपका जो रेस है यहाँ पर थोड़ा सा क्या है कि आपका जो रेस है वो यहाँ पर थोड़ा सा कठिन हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर 5 किलोमीटर का रेस है वो 24 मिनट के अंदर तय करना होता है। और फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो 1600 मीटर का रनिंग है वो साढ़े आठ मिनट में तय करना होता है। ये था आपका जो रेस के बारे में हमने चर्चा की। अब बात करते हैं कि आपका जो रिटन एग्ज़ाम होता है उसका सिलेबस क्या रहता है। तो इसका सिलेबस भी सेम आपका जो ssc gd है उसकी तरह ही रहने वाला है। केवल ssc gd में 80 क्वेश्चन कर दिए गए हैं और इसमें आपके आएंगे 100 क्वेश्चन, वो भी 120 मिनट के अंदर आपको तय करना होगा। और इसमें देखा जाए तो आपके जो 25 क्वेश्चन है वो जीके जीएस के आने वाले हैं और जो 25 क्वेश्चन है वो हिंदी इंग्लिश के आने वाले हैं और 25 क्वेश्चन मैथ के और 25 क्वेश्चन आपके हैं वो रीजनिंग के रहने वाले हैं। यह था आपका जो रिटर्न का एग्जाम का है वो क्राइटेरिया। अब बात करते हैं कि आपका जो new vacancy है वो कब तक आने वाली है। तो अब हम बात करते हैं कि जो दोस्तों आपका जो new vacancy है वो जून के थर्ड वीक में आने की पूरी पूरी संभावना है मेरे दोस्तों। जून के थर्ड वीक में आपको जो शॉर्ट नोटिस है वो देखने को मिल जाएगा मेरे दोस्तों। और जो आपका फॉर्म है वो आपके जुलाई के फर्स्ट वीक से स्टार्ट होने की पूरी पूरी संभावना है। जुलाई के फर्स्ट वीक से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, उससे आपके जो 30 डेज तक आपके फॉर्म है वो चलने वाले हैं। जो लगभग है वो आपके 2000 प्लस पोस्टों पर ये vacancy होने वाली है। और मैं बता दूं दोस्तों, सबसे बड़ा मसला अभी जो डिले में चल रहा है वो है NSQF level first की वजह से ये मसला आपका जो vacancy है वो देरी हो रही है। टीए लगा दिया था कैंडिडेट ने, जो फर्जी NSQF level certificate candidate थे उनके आरटीआई के दौरान जो नोटिस भी जारी हो होने लग गए हैं कि आपका जो NSQF है उसकी जांच पड़ताल चालू है मेरे दोस्तों। और बात करते हैं कि जो पिछली जो 23 की भर्ती थी उसमें कुक और वाटर कैरियर और वेटर में NSQF लागू था, परंतु अगर आपका जो 2024 का vacancy होने वाली है उसमें देखा जाएगा कि आपके जो कुक, वाटर कैरियर और वेटर के अलावा भी कुछ ट्रेड में आए आपका NSQF है वो लागू होने वाला है मेरे दोस्तों। इसलिए आपका जो अन्य ट्रेड वाले कैंडिडेट है उनको भी अपना NSQF level first तैयार कर लेना है मेरे दोस्तों, ताकि आपको जो फॉर्म है उसमें कोई भी दिक्कत ना हो। और एक और बात बता दूं कि जो आपका NSQF level first certificate है वो जो फॉर्म फिल करने से पहले का आपका होना चाहिए मेरे दोस्तों। अगर आपका NSQF level first अगर एक फॉर्म फिल करने के बाद का है तो आप वो मान्य नहीं होगा, इसलिए आप NSQF level first पहले ही अपना ये बनवा लीजिए, अपना कोर्स है वो कर लीजिएगा मेरे दोस्तों। आशा करता हूँ यह वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। और अगर आपको मेडिकल से संबंधित कुछ भी डाउट है तो आप मेरे को इस नंबर पर आप तिहत्तर सत्तावन ग्यारह अट्ठाईस उनसठ इस पर आप व्हाट्सएप मैसेज कर कर कुछ भी डाउट है तो वो क्लियर कर सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम।